Hello friends, welcome back my channel. तो आज हम पढ़ने वाले हैं समाजशास्त्र, जो कि क्लास टेंथ का एनसीईआरटी है। इसमें टॉपिक है सामाजिक संस्थाएँ, निरंतरता एवं परिवर्तन। कहने का तात्पर्य है कि सोशल इंस्टीट्यूशन में कंटिन्यूसली चेंज होते रहते हैं। तो कैसे होते हैं, परिवार कैसे बनते हैं, उसमें क्या चेंज होते हैं, आज हम लोग इसी सब के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि दूसरे अध्याय में भारतीय जनसंख्या की संरचना और गतिशीलता के बारे में पढ़ने के बाद अब हम सामाजिक संस्थाओं का अध्ययन करेंगे। जनसंख्या सिर्फ अलग-अलग संबंधित सॉरी असंबंधित व्यक्तियों का जमघट नहीं है, परंतु यह विभिन्न प्रकार के अलग-अलग पर आपस में संबंधित वर्गों और समुदायों से बना हुआ एक समाज है। यह सम, समुदाय सामाजिक संस्थाओं और संबंधों के द्वारा बने हुए और संचालित है। इस अध्याय में हम भारतीय समाज की तीन प्रमुख संस्थाओं को विस्तार में पढ़ेंगे, नामतः जाति, जनजाति एवं परिवार। मतलब नामत नामत नाम वगैरह और जाति की जाति क्या है, जनजाति हैं। जनजाति मतलब किसी भी एक भूमि पर रहने वाले एक, एक ही तरह के समुदाय को जनजाति कहते हैं। और परिवार मतलब कि एक फैमिली में कैसे लोग, संयुक्त परिवार है, एकल परिवार है, कैसा है, तो उन्हीं सब के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे इसमें। तो चलिए इसमें पहला पॉइंट देखते हैं, जाति एवं जाति व्यवस्था। तो किसी आम भारतीय नागरिक की तरह आप भी जानते होंगे कि जाति एक प्राचीन संस्था है जो कि हजारों वर्षों से भारतीय इतिहास एवं संस्कृति का एक हिस्सा है। परंतु इक्कीसवीं सदी में रहने वाले किसी भी भारतवासी की तरह आप भी ये जानते होंगे कि जाति केवल हमारे अतीत का नहीं बल्कि हमारे आज का भी एक अभिन्न अंग है। यह दो जातियाँ, एक जो भारत के अतीत का हिस्सा मानी जाती हैं और दूसरी जो भारत के वर्तमान का हिस्सा है, कहाँ तक समान है? इस खंड में हम इस प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास करेंगे। तो आइए आप पढ़ते हैं अतीत यानी पहले में जाति कैसे थी। तो जाति भारतीय उपमहाद्वीप से जुड़ी अनूठी संस्था है। हालांकि विश्व के अन्य भागों में भी समान प्रभाव उत्पन्न करने वाली सामाजिक व्यवस्थाएं पाई जाती हैं, परंतु जाति व्यवस्था अपने आप में अपवाद ही है। हालांकि यह हिंदू समाज की संस्थात्मक विशेषता है, पर इसका प्रचलन भारतीय उपमहाद्वीप के अन्य धार्मिक समुदायों में भी फैला हुआ है, खासकर मुसलमानों, ईसाइयों और सिखों में। माना जाता है कि अंग्रेजी के शब्द कास्ट की उत्पत्ति पुर्तगाली मूल के शब्द कास्टा से हुई है। पुर्तगाली कास्टा का अर्थ है विशुद्ध नस्ल। अंग्रेजी शब्द कास्ट का अर्थ एक विस्तृत संस्थागत व्यवस्था से है, जिसे भारतीय भाषाओं में प्रा, प्राचीन संस्कृत भाषा से प्रारंभ करते हुए दो विभिन्न शब्दों वर्ण और जाति के अर्थ में उपयोग किया जाता है। वर्ण जिसका शाब्दिक तात्पर्य है रंग, समाज के ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, इन चार श्रेणियों के विभाजन को वर्ण कहा जाता है। मतलब कहा जा रहा है कि सबसे पहले ब्राह्मण होंगे, फिर क्षत्रिय होंगे, फिर वैश्य यानी कि जो बिजनेसमैन वगैरह होते हैं, और उसके बाद फिर शूद्र जो सबसे निचले पैदान पे होते हैं। ये ऐसे ही ये वर्ण होते हैं, ऐसे विभाजित किया गया है। तो हालाँकि इस विभाजन में जनसंख्या का एक महत्वपूर्ण भाग शामिल नहीं है, जो कि जाति बहिष्कृत विदेशियों, दासों, युद्धों में पराजित लोगों एवं अन्य लोगों से मिलकर बना है। इन्हें कभी-कभी पंचम या पांचवी श्रेणी भी कहा जाता है। जाति एक व्यापक शब्द है जो किसी भी चीज़ के प्रकार या वंश, किस्म, स्पीसीज को संबोधित करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसमें अचेतन वस्तुओं से लेकर पेड़ पौधों, जीव जंतु और मनुष्य भी शामिल होते हैं। भारतीय भाषाओं में जाति शब्द का प्रयोग सामान्यतः जाति संस्था के संदर्भ में ही किया जाता है। हालाँकि यह दिलचस्प है कि भारतीय भाषा बोलने वाले लोग अंग्रेजी शब्द कास्ट का प्रयोग भी करने लगे हैं। वर्ण और जाति के आपसी संबंध की सटीक व्याख्या क्या हो, यह प्रश्न विद्वानों के बीच अटकलबाजी और बहस का विषय रहा है। मतलब वर्ण जाति के संबंध में सटीक व्याख्या करने के लिए हमेशा से ही इस विषय पे अटकलें लगती जा रही हैं, अटकल। सबसे सामान्य व्याख्या यह है कि वर्ण को एक अखिल भारतीय सामूहिक वर्गीकरण के रूप में समझा जा सकता है, वही जाति को क्षेत्रीय या स्थानीय उपवर्गीकरण के रूप में समझा जा सकता है, जिसमें सैकड़ों या यहाँ तक कि हजारों जातियों एवं उपजातियों से बनी अत्यधिक जटिल व्यवस्था शामिल होती है। इसका अर्थ यह हुआ कि जहाँ चार वर्णों का वर्गीकरण पूरे भारत में समान है, वही जाति अधिक्रम के वर्गीकरण क्षेत्रीय हैं, जो एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में बदलते रहते हैं। कहने का तात्पर्य है कि जाति जहाँ चार वर्णों में है, वैसे ही क्षेत्र वाइज भी जाति बदलती रहती है, जैसे कि इस समय के। इस बात पर भी मतभेद है कि जाति व्यवस्था की उत्पत्ति सुनिश्चित काल क्या है, मतलब कोई ऐसे सुनिश्चित काल नहीं है, क्या है पता भी नहीं है अभी तक। सामान्यतः यह माना जाता है कि चार वर्गों का वर्गीकरण लगभग तीन हजार साल पुराना है। हालाँकि विभिन्न समय कालों में जाति व्यवस्था के विभिन्न स्वरूप रहे हैं, इसलिए यह मान लेना कि एक समान व्यवस्था तीन हजार वर्षों से चली आ रही है, अपने आप को भ्रमित करना होगा। अपने प्रारंभिक काल वैदिक काल 900 से 500 ईसा पूर्व के बीच में जाति व्यवस्था वास्तव में वर्ण व्यवस्था ही थी और इसके केवल चार विभाजन थे, जो कि चार विभाजन आप लोगों ने अभी पढ़ा था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। यह विभाजन बहुत विस्तृत या बहुत कठोर नहीं थे और यह जन्म से निर्धारित नहीं होते थे। इन वर्गों के बीच स्थान परिवर्तन संभव ही नहीं बल्कि सामान्य थी भी था। अतः उत्तर वैदिक काल में ही जाति एक कठोर संस्था बनी, जिससे हम जाति की प्रसिद्ध परिभाषाओं द्वारा परिचित हैं। अब यहाँ पे आता है इसके विशेषताएँ बताना है कि जाति की सबसे सामान्य निर्धारित विशेषताएँ। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं, लगभग छः पॉइंट हैं।
तो इसको पढ़ते हैं। पहला पॉइंट इसमें है कि जाति जन्म से निर्धारित होती है। एक बच्चा अपने माता पिता की जाति में ही जन्म लेता है। जाति कभी चुनाव का विषय नहीं होती। हम अपनी जाति को कभी भी बदल नहीं सकते, छोड़ नहीं सकते या हम इस बात का चुनाव नहीं कर सकते कि हमें जाति में शामिल होना है या नहीं। हालाँकि ऐसे उदाहरण हैं जहाँ एक व्यक्ति को उसकी जाति से निकाला भी जा सकता है। इसमें दूसरा पॉइंट आता है, जाति की सदस्यता के साथ विवाह संबंध कठोर नियम शामिल होते हैं। जाति समूह सजातीय होते हैं, अर्थात विवाह समूह के सदस्यों में ही हो सकते हैं। जाति सदस्य में, सदस्यता में खाने और खाना बांटने के बारे में नियम भी बन शामिल होते हैं। किस प्रकार का खाना खा सकते हैं और किस प्रकार का नहीं, यह निर्धारित है और किसके खा, साथ खाना बांटकर खाया जा सकता है, यह भी निर्धारित होता है। जाति श्रेणी जाति में श्रेणी एवं परिस्थिति के एक अधिक्रम में संयोजित अनेक जातियों की एक व्यवस्था शामिल होती है। सैद्धांतिक तौर पर हर व्यक्ति की एक जाति होती है और हर जाति का सभी जातियों के अधिक्रम में एक निर्धारित स्थान होता है, जहाँ अनेक जातियों की अधिक्रमित स्थिति विशेषकर मध्य क्रम की श्रेणियों में एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में बदल सकती है, पर अधिक्रम हमेशा पाया जाता है। जातियों में आपसी उपविभाजन भी होता है, अर्थात जातियों में हमेशा उपजातियाँ होती हैं और कभी-कभी उपजातियों में भी उपजातियाँ होती हैं। इसे खंडात्मक संगठन कहते हैं। पारंपरिक तौर पर जातियाँ व्यावसायिक व्यवसाय से जुड़ी होती हैं। एक जाति में जन्म लेने वाला व्यक्ति उस जाति से जुड़े व्यवसाय को ही अपना सकता है था, अतः वह व्यवसाय वंशानुगत थे, अर्थात यह पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होते थे। दूसरी ओर एक विशेष व्यवसाय को किसी जाति से जुड़े होने की वजह से उसे जाति के लोग अपना सकते थे, किसी दूसरी जातियों के सदस्य वह काम नहीं कर सकते थे। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि आपको बहुत अजीब सा लगेगा कि हमारी जो जाति है उसमें हमारी भागीदारी ज़ीरो प्रतिशत होती है। और ये बात हमें तब समझ आती है जब आप बहुत बारीकी से इसको देखते हैं, नहीं तो बस वैसे ही हवा में पंप उड़ते रहिए और हवा में क्या दिक्कत है, वह तो गुब्बारे को अच्छा लगता है उड़ना और तब उसे उसको ये भी नहीं पता है कि वो हीलियम की वजह से उड़ रहा है, उसमें उसकी कोई भूमिका नहीं है। मनोविज्ञान में एक सिद्धांत है जिसमें मेरी सहमति भी है कि वो कहता है व्यक्ति का पूरा व्यक्तित्व दो चीज़ों से मिलकर बनता है, एक जेनेटिक और एक इन्वायरमेंट। इसलिए यदि किसी को लंबा होने का घमंड है तो उस मूर्ख को पता नहीं है कि उसमें उसकी कोई भूमिका नहीं है, और किसी को छोटा होने का गम है तो उसमें उसकी कोई भूमिका नहीं है।
कोई भूमिका नहीं है, तुक्का लग गया है। तो ऐसे पेरेंट्स के घर पैदा हुए जिनके जीन्स की हिस्ट्री में छोटापन था तो आप छोटे हो गए। और दूसरा तुक्का यह है कि इन्वायरमेंट, कि यदि जिस घर में पैदा हुए उस घर में आपके माता पिता की पढ़ाई लिखाई का स्तर क्या था, उनकी समझदारी का स्तर क्या था, आपके पड़ोस कैसे मिले, रिश्तेदार कैसे मिले, स्कूल कैसा मिले, कॉलेज कैसा मिला, आपके टीचर्स कैसे मिले, ये सब मिलकर आपका व्यक्तित्व डिफाइन करते हैं और इन, इनमें से एक भी चीज़ आप तय नहीं कर सकते हैं। तो आप में क्या है, तो आप ये कैसे निर्धारित कर सकते हैं कि कौन सी जाति अच्छी है, कौन सी जाति नहीं अच्छी है। ये तो आप किस व्यवस्था में, किस समुदाय में, किस परिवार में जन्म लेते हैं उस पर डिफाइन होता है। तो जाति कोई अच्छी बुरी नहीं होती है, सभी एक प्रकार से माहौल कैसा होता है वो दिखना होता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब इसमें कहा जा रहा है कि यह विशिष्टताएँ निर्धारित नियम हैं जो प्राचीन धर्म ग्रंथों में पाए जाते हैं। चूँकि यह निर्धारित नियम हमेशा व्यवहार में नहीं थे, हम यह नहीं कह सकते कि यह नियम किस सीमा तक जाति की अनुभवी अनुभविक वास्तविकता अर्थात उस समय के लोगों के लिए इसका निश्चित अर्थ निर्धारित करते थे। जैसा कि आपके सामने है, अधिकांश निर्धारित नियमों में प्रतिबंध प्रतिबंध शामिल थे। ऐतिहासिक सूत्रों से यह भी साफ तौर पर साबित होता है कि जात बहुत असमान संस्था थी, जाति बहुत असमान संस्था थी, जहाँ कुछ जातियों को तो इस व्यवस्था से बहुत लाभ रहा, वहीं अन्य जातियों को इसकी वजह से अधीनता में एवं एवं कभी भी न समाप्त होने वाले श्रम का जीवन जीने का दंड भुगतना पड़ा। कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे ब्राह्मण हैं तो उनको हर जगह व्यवस्था अच्छा मिलती है, बैठने का, खाने का, और उनको इज्जत सम्मान बहुत अच्छा मिलता है। और वैसे ही शूद्र जाति होते हैं जो कि ऐसे बहुत निचले स्तर के काम करते हैं, जैसे कूड़ा करकट उठा उठाते हैं, सफाई कर्मी काम करते हैं, तो ऐसे लोगों को बहुत हीन भावना से देखते हैं। तो ऐसे ही इसमें बताया जा रहा है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जब जाति जन्म द्वारा कठोरता से निर्धारित हो गई, उसके बाद किसी व्यक्ति के लिए सैद्धांतिक तौर पर कभी भी उसकी जीवन स्थिति बदलना असंभव था, चाहे उच्च जाति के लोग उच्च स्तर के के लायक हो या ना हो, उनका स्तर हमेशा उच्च ही रहता था, जबकि निम्न जाति के लोगों का स्तर हमेशा निम्न रहता था। सैद्धांतिक तौर पर जाति व्यवस्था को सिद्धांतों के दो समुच्चयों के मिश्रण के रूप में समझा जा सकता है। एक भिन्नता और अलगाव पर आधारित है और दूसरा संपूर्णता और अधिक्रम पर। हर जाति से यह अपेक्षित है कि वह दूसरी जाति से भिन्न हो और इसलिए वह प्रत्येक अन्य जाति से कठोरता से पृथक होती है। अतः जाति के अधिकांश धर्म ग्रंथ सम्मत नियमों की रूपरेखा जातियों को मिश्रित होने से बचाने के अनुसार बनाई गई है। इन नियमों में शादी, खान पान, एवं सामाजिक अंतःक्रिया से लेकर व्यवसाय तक के नियम शामिल है। वही दूसरी ओर इन विभिन्न एवं पृथक जातियों का कोई व्यक्तिगत अस्तित्व नहीं है। वे एक बड़ी संपूर्णता से संबंधित होकर ही अपना अस्तित्व बनाए रख सकती है। संपा, समाज की संपूर्णता में सभी जातियाँ शामिल होती हैं। इससे भी आगे यह सामाजिक संपूर्णता या व्यवस्था समानतावादी व्यवस्था होने की बजाय अधिक्रमित व्यवस्था है। प्रत्येक जाति का समाज में एक विशिष्ट स्थान होने के साथ साथ एक क्रम श्रेणी भी होती है। एक सीढ़ीनुमा व्यवस्था जो ऊपर से नीचे जाती है, में प्रत्येक जाति का एक विशिष्ट स्थान होता है। अब यहाँ पर आता है, धार्मिक या कर्मकांडीय दृष्टि से जाति की अधिक्रमित व्यवस्था शुद्धता, शुचिता और अशुद्धता यानी अशुचिता। यहाँ शुद्धता को वर्णित किया गया शुचिता से और अशुद्धता को अशुचिता से बीच में अंतर आधारित होती है। जैसे यह विभाजन जिसे हम पवित्र के करीब मानने में विश्वास रख, रखते हैं, जैसे अतः कर्मकांड की शुद्धता के लक्षण, लक्ष्यार्थ उसके और जिसे हम पवित्र से परे मानते हैं या उसके विपरीत मानते हैं, अतः वह कर्मकांड के लिए प्रदूषित होता है, के बीच है। वह जातियाँ जिन्हें कर्मकांड की दृष्टि से शुद्ध माना जाता है उनका स्थान उच्च होता है और जिनको कम शुद्ध या अशुद्ध माना जाता है उन्हें निम्न स्थान दिया जाता है। जैसा कि हर समाज में होता है, सामाजिक स्तर से भौतिक शक्ति अर्थात अर्थ आर्थिक या सैन्य शक्ति नज़दीकी से जुड़ी होती है। अतः जिनके पास शक्ति होती है उनकी स्थिति उच्च होती है और जिनके पास शक्ति नहीं होती है उनकी स्थिति निम्न होती है। मतलब आज के समय में देखा जाता है कि जिसके पास ज़्यादा शक्ति है, ज़्यादा पावर है, ज़्यादा पैसे हैं, उनको उच्च माना जाता है। लोग बहुत उनको सम्मान करते हैं, आते जाते वो देखते हैं तो उनका सम्मान करते हैं, पैर छूते हैं, प्रणाम बोलते हैं। और जो निम्न जाति के होते हैं और जाति भी निम्न जाति के भी होते हैं, कम पैसे गरीब हैं, उनको कोई नहीं पूछता है। बाकी उनको हर एक काम के लिए भी बताया जाता है कि ये काम करो, वो काम करो, ऐसे ही बताया जाता है। तो यही कहा जा रहा है कि उनकी शक, जिसकी शक्ति कम उनकी स्थिति निम्न और जिनकी शक्ति ज़्यादा है उनकी स्थिति उच्च होती है। इतिहासकारों का मानना है कि जो लोग युद्धों में पराजित हुए थे उन्हें अक्सर निम्न जाति की स्थिति मिली है। मतलब यहाँ पर देखिए इतिहासकार ये भी मानते हैं कि पहले के समय में जो लोग युद्ध करते थे, युद्ध में पराजित हो जाते थे, उसको निम्न मानते थे। अभी ये जो इन लोग के बारे में लिखा हुआ है, इनके बारे में अभी विस्तार से पढ़ेंगे लास्ट में, पहले ये देखते हैं। अंत में यह भी कहा जा सकता है कि जातियाँ एक दूसरे से सिर्फ कर्म कांड की दृष्टि से ही असमान नहीं है, उनसे यह भी अपेक्षित है कि वे एक दूसरे की सह, सहयोगी होंगी एवं उनमें आपस में प्रतिस्पर्धा नहीं होगी। दूसरे शब्दों में प्रत्येक जाति का व्यवस्था अपने आप अपना स्थान तय है और वो स्थान किसी भी अन्य जाति को नहीं दिया जा सकता।
चूँकि जाति व्यवस्था व्यवसाय से भी जुड़ी हुई है, अतः व्यवस्था क्रम के सामाजिक विभाजन के अनुरूप कार्य करती है, परंतु सैद्धांतिक तौर पर यह किसी भी प्रकार की परिवर्तनशीलता की अनुमति नहीं देती है। उपनिवेशवाद और जाति। प्राचीन काल की तुलना में हम अपने हाल के इतिहास में जाति के बारे में बहुत अधिक जानते हैं। यदि यह माना जाए कि आधुनिक इतिहास उन्नीसवीं शताब्दी के साथ प्रारंभ हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस में प्राप्त भारतीय स्वतंत्रता को औपनिवेशिक काल यानी मोटे तौर पर 1800 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक के लगभग 150 वर्ष और स्वतंत्रतोत्तर अथवा औपनिवेशिक शासन के बाद के काल उन्नीस सौ सैंतालीस से आज तक के सात दशक के बीच स्वाभाविक विभाजक देखा रेखा मान सकते हैं। एक सामाजिक संस्था के रूप में जाति के वर्तमान स्वरूप को औपनिवेशिक काल और साथ ही स्वतंत्र भारत में तीव्र गति से हुए परिवर्तनों द्वारा मजबूती से आकार प्रदान किया गया है। विद्वजन इस बात पर सहमत हैं कि औपनिवेशिक काल के दौर में सभी प्रमुख सामाजिक संस्थाओं में और विशेष रूप से जाति व्यवस्था में प्रमुख परिवर्तन आए। वस्तुतः कुछ विद्वान तो कहते हैं कि आज जिसे हम जाति के रूप में जानते हैं, वह प्राचीन भारतीय परंपरा की अपेक्षा उपनिवेशवाद की ही अधिक देन है। यह सभी परिवर्तन जानबूझकर या सोच समझकर नहीं लाए गए हैं। प्रारंभ में ब्रिटिश प्रशासकों ने देश पर कुशलतापूर्वक शासन करना सीखने के उद्देश्य से जाति व्यवस्थाओं की जटिलताओं को समझने के प्रयत्न शुरू किए। इन प्रयत्नों के अंतर्गत देश भर में विभिन्न जनजातियों तथा जातियों की प्रथाओं और तरी, तौर तरीकों के बारे में अत्यंत सुव्यवस्थित रीति से गहन सर्वेक्षण किए गए और उनके विषय में रिपोर्टें तैयार की गईं। अनेक ब्रिटिश प्रशासक प्रशासनिक अधिकारी होने के साथ साथ शौकिया तौर पर नृजाति विज्ञानी भी थे और उन्होंने सर्वेक्षण तथा अध्ययन कार्यों में बहुत रुचि ली। लेकिन जाति के विषय में सूचना एकत्र करने का अब तक का सबसे महत्वपूर्ण सरकारी प्रयत्न जनगणना के माध्यम से किया गया। जनगणना के कार्य को सर्वप्रथम 1860 के दशक में प्रारंभ किया गया था। इसके बाद अठारह सौ इक्यासी से तो जनगणना ब्रिटिश भारतीय सरकार द्वारा नियमित रूप से हर दस वर्ष बाद कराई जाने लगी। 1901 में हर्बर्ट रिजले के निर्देशन में कराई गई जनगणना विशेष रूप से महत्वपूर्ण थी, क्योंकि इस जनगणना के अंतर्गत जाति के सामाजिक अधिक्रम के, के बारे में जानकारी इकट्ठी करने का प्रयत्न किया गया। अर्थात किस क्षेत्र में किस जाति के अन्य जातियों की तुलना में सामाजिक दृष्टि से कितना ऊँचा या नीचा स्थान प्राप्त है और तदनुसार श्रेणी क्रम में प्रत्येक जाति की स्थिति निर्धारित कर दी गई। ये कब हुआ था? उन्नीस सौ ग्यारह उन्नीस सौ एक में हर्बर्ट रिजले के निर्देशन में हुआ था। जाति के सामाजिक शोध सामाजिक बोध पर इस प्रयास का गहरा प्रभाव पड़ा।
प्रभाव पड़ा और विभिन्न जातियों के प्रतिनिधियों द्वारा जनगणना आयुक्त के पास सैकड़ों याचिकाएँ भी भेजी गईं, जिनमें उन्होंने सामाजिक क्रम में अपनी जाति को अधिक ऊँचा स्थान देने की मांग की थी और अपने दावों के समर्थन में अनेक ऐतिहासिक तथा धर्मशास्त्रीय प्रमाण प्रस्तुत किए थे। कुल मिलाकर विद्वान यह महसूस करते हैं कि इस प्रकार की जातीय गणना और आधिकारिक रूप से जातियों की परिस्थिति का अभिलेख करने के प्रत्यक्ष प्रयास ने जाति जाति संस्था के स्वरूप को ही बदल डाला। इस प्रकार के हस्तक्षेप से पहले जातियों की पहचान अपेक्षाकृत बहुत अधिक अस्थिर तथा कम कठोर थी। जब एक बार उनकी गणना प्रारंभ हो गई और उसे अभिलिखित किया जाने लगा तो फिर जाति का एक नया जीवन प्रारंभ हो गया। इन प्रयत्नों के अंतर्गत ही 1935 का भारत सरकार अधिनियम पारित किया गया, जिसने राज्य द्वारा विशेष व्यवहार के लिए निर्धारित जातियों तथा जनजातियों की सूचियों या अनुसूचियों को वैध मान्यता प्रदान कर दी। इस प्रकार अनुसूचित जाति, जनजातियाँ और अनुसूची जातियाँ शब्द अस्तित्व में आए। जाति अधिक्रम में जो जातियाँ सबसे नीचे थीं, जिनके साथ सबसे अधिक भेदभाव बरता जाता था और जिनमें सभी तथाकथित अस्पृश्य यानी अछूत जातियाँ शामिल थीं, उन्हें अनुसूचित जातियों की श्रेणी में शामिल किया गया। आप आगे सामाजिक अपवर्जक विषयक पाँचवें अध्याय में अस्पृश्यता के और विरुद्ध संघर्ष के बारे में अधिक पढ़ेंगे। इस प्रकार उपनिवेशवाद ने जाति संस्था में अनेक प्रमुख परिवर्तन किए। शायद यह कहना अधिक समीचीन होगा कि औपनिवेशिक काल में जाति संस्था में अनेक आधारभूत परिवर्तन आए। उस काल में पूंजीवाद और आधुनिक, आधुनिकता के प्रसार के कारण भारत में ही नहीं बल्कि विश्व भर में तेज़ी से बदलाव आ रहा था। जाति का समकालीन रूप। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को प्राप्त स्वतंत्रता वैसे तो एक बहुत बड़ी घटना थी, पर उसके बाद भी भारत को अपने औपनिवेशिक अतीत से पूरी तरह छुटकारा नहीं मिला। राष्ट्रवादी आंदोलनों के लिए व्यापक पैमाने पर जनमत जुटाने से भी, जनमत जुटाने में भी जाति भावनाओं एवं आधारों ने अनिवार्य रूप से अपनी भूमिका अदा की थी। दलित वर्गों और विशेष रूप से अस्पृश्य अछूत समझी जाने वाली जातियों को संगठित करने के प्रयत्न राष्ट्रवादी आंदोलन के प्रारंभ से पहले ही उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में प्रारंभ हो चुके थे। जातीय अधिक्रम के दोनों सिरों से उच्च कही जाने वाली जातियों के प्रगतिशील सुधारकों और नीची समझी जाने वाली जातियों के सदस्यों जैसे पश्चिमी भारत में महात्मा ज्योतिबा फूले और बाबा साहेब आम्बेडकर और दक्षिण भारत में अध्ययनकालीन श्री नारायण गुरु, ई ओ दास और पेरियार ई वी रामास्वामी नायकर दोनों ने ही इस दिशा में पहल की। महात्मा गांधी और बाबा साहेब अंबेडकर दोनों ने ही 1920 के दशक में से अस्पृश्यता यानी कि छुआछूत के विरुद्ध अपने विरोधा आंदोलन शुरू कर दिए थे। छुआछूत विरोधी कार्यक्रमों को कांग्रेस की कार्यसूची में महत्वपूर्ण स्थान दिया गया और जब स्वतंत्रता क्षितिज पर दृष्टिगोचर होने लगी, तब तब तक राष्ट्रवादी आंदोलन के संपूर्ण परिदृश्य में मोटे तौर पर यह समाहि, यह सहमति हो गई कि जाति विभिन्नताओं का उन्मूलन कर दिया जाए। राष्ट्रवादी आंदोलन में मुखरित यह प्रबल दृष्टिकोण जाति को एक सामाजिक कुरीति और भारतीयों के बीच फूट डालने की एक औपनिवेशिक युक्ति मानत, मानता था। लेकिन राष्ट्रवादी नेतागण, जिनमें महात्मा गांधी प्रमुख थे, सबसे नीची समझी जाने वाली जातियों के उत्थान के लिए अस्पृश्यता तथा अन्य जाति प्रतिबंधों के उन्मूलन के पक्ष में समर्थन जुटाने के लिए प्रयत्नशील रहे और साथ ही भूस्वामी उच्च जातियों को यह आश्वासन देने में भी असफल, देने में भी सफल रहे कि उनके हितों का भी ध्यान रखा जाएगा। स्वतंत्रोत्तर भारतीय राज्य को ये अंतर्विरोध विरासत में मिले जो बाद में प्रतिबिंबित होते रहे। एक ओर तो राज्य जाति प्रथा के उन्मूलन के लिए प्रतिबद्ध था और भारत के संविधान में भी स्पष्ट रूप से उस, इसका उल्लेख किया गया। दूसरी ओर राज्य उन आमूलचूल सुधारों को लाने में असमर्थ एवं अनिच्छुक था जो जातीय असमानता के लिए आर्थिक आधार को दुर्बल बना ले देते। एक अन्य स्तर पर भी राज्य ने यह माना कि यदि वह जाति प्रथा की ओर आँखें बंद करके काम करेगा तो उससे स्वतः ही जाति आधारित विशेष विशेषाधिकार कमज़ोर पड़ जाएँगे और अंततोगत्वा इस संस्था का उन्मूलन हो जाएगा। उदाहरण के लिए सरकारी पदों पर नियुक्तियों के मामले में जाति का कोई ध्यान नहीं रखा जाता था और इस प्रकार अच्छी तरह से शिक्षित उच्च जातियों और अल्पशिक्षित अथवा अक्सर निरक्षर निम्न जातियों को समान आधार पर प्रतियोगिता करनी पड़ती थी। इसका एकमात्र अपवाद यही था कि अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए कुछ पद आरक्षित होते थे। राज्य के विकास संबंधी कार्यकलाप और निजी उद्योगों की समृद्धि ने भी आर्थिक परिवर्तन में तीव्रता और गहनता लाकर अप्रत्यक्ष रूप से जाति संस्था को प्रभावित किया। आधुनिक उद्योग ने सभी प्रकार के नए नए रोज़गार के अवसर तैयार किए, जिनके लिए कोई जाति नियम नहीं थे। नगरीकरण और शहरों में सामूहिक रहन सहन की परिस्थितियों ने सामाजिक अंतःक्रिया के जाति पृथक्कृत स्वरूपों का अधिक समय तक चलना मुश्किल कर दिया।
एक अन्य स्तर पर आधुनिक शिक्षा प्राप्त भारतीय व्यक्तिवाद और योग्य योग्यता तंत्र अर्थात योग्यता को महत्व देने के उदार विचारों से आकर्षित हुए और उन्होंने अधिक अतिवादी जाति व्यवहारों को छोड़ना प्रारंभ कर दिया। दूसरी ओर यह भी उल्लेखनीय था कि जाति व्यवस्था कितनी लचीली साबित हुई और औद्योगिक नौकरियों में भर्ती, चाहे वह भर्ती मुंबई की कपड़ा मिलों में हो या कोलकाता के जूट मिलों में अथवा कहीं अन्यत्र हो, जाति एवं नातेदारी के आधार पर होती रही। बिचौलियों को जो कारखाने या मिलों के लिए मजदूर भर, भर्ती करता था, अपनी जाति या क्षेत्र के उम्मीदवारों में से मजदूर चुनता था, जिससे उन विभागों या कारखानों में अक्सर एक खास जाति के मजदूरों का ही बोलबाला रहता था। अछूतों के प्रति खूब भेदभाव बरता जाता था और शहरों में ही भी इस तरह के पूर्वाग्रह का अभाव नहीं था, हालाँकि यह गाँव की तुलना में कम था। यह कोई आश्चर्यजनक बात नहीं थी, नहीं है कि जाति सांस्कृतिक और घरेलू क्षेत्रों में ही सबसे सुदृढ़ सिद्ध हुई। अंतर्विवाह यानी अपनी जाति के भीतर विवाह करने की परिपाटी आधुनिकीकरण और परिवर्तन से बड़े तौर पर अप्रभावित रही। आज भी अधिकांश विवाह जाति की परिसीमाओं के भीतर ही होते हैं। हालाँकि अंतर्जातीय विवाह अब पहले से तुलना में अधिक हो, अधिक हो रहे हैं। मतलब कहने मतलब कि अभी भी लोग अगर शादी विवाह कर रहे हैं तो जाति व्यवस्था देखते हैं, कौन से जाति से है, कौन से कुल से है, कौन उनका गोत्र क्या है, ये सब पंडितों में कुछ ज़्यादा ही होता है। और भी उसमें होता है, जितने भी छोटे मोटे सभी लोग अपने अपने जातीय देखते रहते हैं। लेकिन इस समय तो अंतर विवाह ज़्यादा हो रहा है, लेकिन अब इतना भी नहीं, गाँव में तो अभी नहीं चलन है, लेकिन शहरों में इसका चलन अब चल रहा है। संभवतः परिवर्तन का सबसे घटनापूर्ण एवं महत्वपूर्ण क्षेत्र रणनीति का सॉरी राजनीति का क्षेत्र रहा है। स्वतंत्र भारत में अपने प्रारंभ से ही लोकतांत्रिक राजनीति गहनता से जाति आधारित रही है। हालाँकि इसके आधार पर कार्य करना जटिल से जटिलतर होता गया है और उसके भविष्य के बारे में कुछ कहना बहुत कठिन है। फिर भी इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि जाति चुनाव राजनीति का केंद्र बिंदु बनी हुई है। 1980 के दशक से तो हमने स्पष्ट रूप से जाति आधारित राजनीतिक दलों को भी उभरते देखा है। प्रारंभिक सामान्य चुनावों में ऐसा प्रतीत हुआ कि जाति भाईचारे की भूमिका चुनाव जीतने में निर्णायक रही थी, परंतु उसके तुरंत बाद ही स्थिति अत्यंत जटिल हो गई, क्योंकि भिन्न भिन्न दलों ने जाति आधार पर मत प्राप्त करने की संभावना का हिसाब लगाने में एक दूसरे से होड़ शुरू कर दी। परिवर्तन की इन प्रक्रियाओं को आजमाने और समझने के लिए समाजशास्त्रियों एवं सामाजिक मानव विज्ञानियों ने कई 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 नई नई संकल्पनाएँ गढ़ी। शायद उन संकल्पनाओं में सबसे अधिक प्रचलित संकल्पनाएँ संस्कृतिकरण और प्रबल जाति की है। ये दोनों संकल्पनाएँ एम एन श्रीनिवास की देन है, लेकिन इन पर अन्य विद्वानों द्वारा गहनता से चर्चा और आलोचना की गई है।
संस्कृतिकरण एक ऐसी प्रक्रिया का नाम है जिसके द्वारा आमतौर पर मध्य या निम्न जाति के सदस्य किसी उच्च जाति यानी या जातियों की धार्मिक क्रियाओं, घरेलू या सामाजिक परिपाटियों को अपनाकर अपनी सामाजिक परिस्थिति को ऊँचा करने का प्रयत्न करते हैं। प्रबल जाति। तो प्रबल जाति शब्द का प्रयोग ऐसी जातियों का उल्लेख करने के लिए किया जाता है जिनकी जनसंख्या काफ़ी बड़ी होती है, मतलब प्रबल होती है, और जिन्हें स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद किए गए आंशिक भूमि सुधारों द्वारा भूमि के अधिकार प्रदान किए गए थे। इन भूमि सुधारों ने पहले के दावेदारों से अधिकार छीन लिए थे। ये दावेदार ऊँची जातियों के ऐसे सदस्य होते थे जो इस अर्थ में अनुपस्थित यानी दूरवासी जमींदार थे कि वे अपना लगान वसूल करने के अलावा खेतिहर अर्थ अर्थव्यवस्था में कोई भूमिका अदा नहीं करते थे। वे अक्सर उस गाँव में भी नहीं रहते थे, बल्कि उनका आवास कस्बों या शहरों में होता था। अब ये भूमि अधिकार उस अलगे अगले स्तर के दावेदार को प्राप्त हो गए हैं जो कृषि के प्रबंध में तो शामिल थे पर स्वयं भूमि नहीं जोतते थे। ये मध्यवर्ती जातियाँ भी स्वयं परिश्रम नहीं करती थी, बल्कि भूमि की जातियों सॉरी भूमि की जुताई, देखभाल आदि के लिए निम्न जातियों के मजदूरों पर आश्रित थीं, जिनमें विशेष रूप से अछूत जातियों के मजदूर शामिल थे। किंतु एक बार जब उन्हें भूमि अधिकार मिल गए तो उन उन्होंने पर्याप्त आर्थिक शक्ति प्राप्त कर ली। उनकी बड़ी संख्या में बड़ी संख्या ने भी सर्वज सर्वजनीन वयस्क मताधिकार पर मतलब सब भारी भारी भरकम भीड़ के साथ में वयस्क मताधिकार पर आधारित चुनावी लोकतंत्र के इस युग में इन्हें राजनीतिक शक्ति प्रदान की। इस प्रकार यह मध्यवर्ती जातियाँ देहाती इलाकों में प्रबल जातियाँ बन गई और क्षेत्रीय राजनीति तथा खेतिहर अर्थव्यवस्था में निर्णायक भूमिका अदा करने लगी। इस प्रबल जातियों के कुछ उदाहरण हैं, जैसे बिहार और उत्तर प्रदेश के यादव, कर्नाटक के वोक्कलिंग, आंध्र प्रदेश के रेड्डी और खम्मा लोग, महाराष्ट्र के मराठे, पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के जाट और गुजरात के पाटीदार।
अब आता है इसमें दूसरा जनजाति समुदाय। तो चलिए जनजाति समुदाय के बारे में पढ़ते हैं। जनजाति एक आधुनिक शब्द है जो ऐसे समुदायों के लिए प्रयुक्त होता है जो बहुत पुराने हैं और उपमहाद्वीप के सबसे पुराने निवासी हैं। भारत में जनजातियों की परिभाषा नकारात्मक शब्दों में अर्थात वे क्या नहीं हैं यह बताकर की जाती है। जनजातियाँ ऐसे समुदाय थे जो किसी लिखित धर्म ग्रंथ के अनुसार किसी धर्म का पालन नहीं करते थे। उनका कोई सामान्य प्रकार का राज्य था, राजनीतिक संगठन नहीं था और उनके समुदाय कठोर रूप से वर्गों में नहीं बटे हुए थे।
जनजाति समाजों का वर्गीकरण। जहाँ तक सकारात्मक विशिष्टताओं का संबंध है, जनजातियों को उनके अस्थायी तथा अर्जित लक्षणों के अनुसार विभाजित किया गया है। अस्थायी लक्षणों में क्षेत्र, भाषा, शारीरिक विशिष्टताएँ और पारिस्थितिकी आवास शामिल है। अस्थायी लक्षण क्या है? भारत की जनजातीय जनसंख्या व्यापक रूप से बिखरी हुई है, लेकिन कुछ क्षेत्रों में उनकी आबादी काफ़ी घनी है। जनजातीय जनसंख्या का लगभग पचासी प्रतिशत भाग मध्य भारत में रहता है, जो पश्चिम में गुजरात तथा राजस्थान से लेकर पूर्व में पश्चिम बंगाल और उड़ीसा तक फैला हुआ है और जिसके हृदय स्थल मध्य भाग में मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र तथा आंध्र प्रदेश के कुछ भाग स्थित हैं। जनजाति जनसंख्या के शेष पंद्रह प्रतिशत में से ग्यारह प्रतिशत से अधिक पूर्वोत्तर राज्यों में और बाकी के तीन प्रतिशत से थोड़े से अधिक शेष भारत में रहते हैं। यदि हम राज्य की जनसंख्या में जनजातियों के हिस्से पर दृष्टिपात करें तो पाएँगे कि पूर्वोत्तर राज्यों में इनकी आबादी सबसे घनी है। वहाँ असम को छोड़कर सभी राज्यों में उनका घनत्व तीस प्रतिशत से अधिक है। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड जैसे कुछ राज्यों में तो जनजाति आबादी साठ प्रतिशत से अधिक है और पंचानवे प्रतिशत तक है। किंतु देश के शेष भागों में जनजाति जनसंख्या बहुत छोटी है, यानी उड़ीसा और मध्य प्रदेश को छोड़कर शेष सभी राज्यों में बारह प्रतिशत से कम है। इनके पारिस्थितिकी आवासों में पहाड़ियाँ, वन, ग्रामीण मैदान और नगरीय औद्योगिक इलाके शामिल हैं। भाषा की दृष्टि से जनजातियों को चार श्रेणियों में विभाजित किया गया है। तो इसमें दो श्रेणियाँ अर्थात भारतीय आर्य और द्रविड़ परिवार के परिवार की भाषाएँ शेष भारतीय जनसंख्या द्वारा भी बोली जाती हैं और जनजातियों में से लगभग एक प्रतिशत लोग ही भारतीय आर्य परिवार की भाषाएँ और लगभग तीन प्रतिशत लोग द्रविड़ परिवार की भाषाएँ बोलते हैं। दो अन्य भाषा समूह ऑस्ट्रिक और तिब्बती बर्मी प्राथमिक रूप से जनजातीय लोगों द्वारा बोले जाते हैं, जिनमें से ऑस्ट्रिक परिवार की भाषाएँ पूर्ण रूप से जनजातीय लोगों द्वारा और तिब्बती बर्मी परिवार की भाषाएँ अस्सी प्रतिशत से अधिक जनजातियों द्वारा बोली जाती है। शारीरिक प्रजातीय दृष्टि से जनजातियों का निग्रिटो, ऑस्ट्रोलॉयड, मंगोलॉयड, द्रविड़ और आर्य श्रेणियों में वर्गीकरण किया गया है। भारत की जनसंख्या का शेष भाग भी द्रविड़ और आर्य श्रेणियों के अंतर्गत आता है। जनसंख्या के आकार की दृष्टि से जनजातियों में बहुत अधिक अंतर पाया जाता है। सबसे बड़ी जनजाति की जनसंख्या लगभग सत्तर लाख है, जबकि सबसे छोटी जनजाति यानी अंडमान द्वीपवासियों की जनसंख्या शायद सौ व्यक्तियों से भी कम है। सबसे बड़ी जनजातियाँ गोंड, भील, संथाल, उरांव, मीन, बोडो और मुंडा है। इनमें से सभी की जनसंख्या कम से कम दस लाख है। जनजातियों की कुल जनसंख्या 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की समस्त जनसंख्या का लगभग 8.2 प्रतिशत या लगभग 8.4 करोड़ व्यक्ति है।
2011 की जनगणना के अनुसार जनजातियाँ भारत की कुल जनसंख्या का 8.6 प्रतिशत है अथवा लगभग 104 मिलियन जनजातीय लोग इस देश में निवास करते हैं। अर्जित लक्षण। अर्जित लक्षणों पर आधारित वर्गीकरण दो मुख्य कसौटियों, आजीविका के साधन और हिंदू समाज में उनके समावेश की सीमा अथवा दोनों के सम्मिश्रण पर आधारित है। आजीविका के आधार पर जनजातियों को मछुआ, खाद्य संग्राहक और आखेटक यानी शिकारी, झूम खेती करने वाले, कृषक और बागान तथा औद्योगिक कामगारों की श्रेणियों में बांटा जा सकता है। लेकिन अकादमिक समाजशास्त्र और राजनीति तथा सार्वजनिक मामलों में अपनाए जाने वाले सबसे प्रभावी वर्गीकरण इस बात पर आधारित है कि हिंदू समाज में अमुक जनजाति को कहाँ तक आत्मसात किया गया है। इस आत्मसात इस आत्मसातकरण को जनजातियों के दृष्टिकोण से अथवा जैसा कि अक्सर होता है, प्रबल हिंदू मुख्यधारा के दृष्टिकोण से देखा जा सकता है। जनजातियों के दृष्टिकोण से आत्मसातकरण की सीमा के अलावा हिंदू समाज के प्रति अभिवृत्ति रुख भी एक बड़ी कसौटी है, क्योंकि जनजातियों की अभिवृत्तियों के बीच काफ़ी अंतर होता है। कुछ जनजातियों का हिंदुत्व की ओर सकारात्मक झुकाव होता है, जबकि कुछ जनजातियाँ उसका प्रतिरोध या विरोध करती हैं। मुख्यधारा के दृष्टिकोण से जनजातियों को हिंदू समाज में मिली परिस्थिति की दृष्टि से भी देखा जा सकता है, जिसमें कुछ को तो ऊँचा स्थान दिया जाता है, पर अधिकांश को आमतौर पर नीचा स्थान भी ही मिलता है। जनजातीय संकल्पना की जीवनी। 1960 के दशक में विद्वानों के बीच इस प्रश्न को लेकर वाद विवाद होता रहा कि क्या जनजातियों को जाति आधारित यानी हिंदू कृषक समाज के एक सिरे का विस्तार माना जाए अथवा वे पूर्ण रूप से एक भिन्न प्रकार का समुदाय है जो विद्वान विस्तार के पक्ष में थे। उनका कहना था कि जनजातियाँ जाति आधारित कृषक समाज से मौलिक रूप से भिन्न नहीं है, लेकिन उनमें स्तरीकरण बहुत कम हुआ है, अधिक्रम के स्तर कम है और संसाधनों के स्वामित्व के मामले में वे समुदाय आधारित अधिक और व्यक्ति आधारित कम है। किंतु उनके विरोधी पक्ष का कहना था कि जनजातियाँ जातियों से पूरी तरह भिन्न होती है, क्योंकि उनमें धार्मिक या कर्मकांडीय दृष्टि से शुद्धता और अशुद्धता का भाव नहीं होता नहीं होता, जो कि जाति व्यवस्था का केंद्र बिंदु है। संक्षेप में कहें तो जनजाति और जाति के बीच को अंतर दर्शाने वाले तर्क पवित्रता और अपवित्रता अधिक्रमिक एकीकरण में विश्वास रखने वाले हिंदू जातियों और अपेक्षाकृत अधिक समतावादी और नातेदारी आधारित सामाजिक संगठन की रीतियों वाली जाति जीववादी जनजातियों के बीच माने गए सांस्कृतिक अंतर पर आधारित था। 1970 के दशक में 1970 के दशक तक आते आते जनजाति के सभी प्रमुख परिभाषाएँ दोषपूर्ण दिखाई देने लगी। यह दर्शा दर्शाया गया कि जनजाति और कृषक समुदाय के बीच किया गया अंतर सामान्य रूप से अपनाई गई कसौटियों, आकार, पृथक्करण, धर्म और आजीविका के साधनों में से किसी भी कसौटी पर खरा नहीं उतरता। संथाल, गोंड और भील जैसी कुछ भारतीय जनजातियाँ बहुत बड़ी हैं और काफ़ी विस्तृत में क्षेत्र में फैली हुई हैं। मुंडा हो जैसी कुछ अन्य जनजातियाँ काफ़ी समय में से एक स्थान पर बसकर खेती करने लगी और यहाँ तक कि बिहार की बिरहोर जैसी शिकारी संग्राहक जनजातियों ने भी विशेष प्रकार के घर बसा लिए हैं, जहाँ रहकर वे टोकरियाँ बुनती हैं और तेल निकालने जैसे अन्य कार्य करती हैं। कुछ अनेक मामलों में यह भी इंगित किया गया है कि अन्य विकल्पों के अभाव में जातियों या गैर जनजातीय लोगों ने शिकार और संग्रहण का पेशा करना अपना लिया है। जाति और जनजाति के बीच अंतरों पर जो चर्चा हुई, उसके साथ ही उन प्रक्रियाओं तथा उपायों के विषय में काफ़ी बड़ा साहित्य तैयार किया गया, जिनके माध्यम से भिन्न भिन्न युगों में जनजातियों को हिंदू समाज में आत्मसात किया गया। ये प्रक्रियाएँ थी संस्कृतिकरण, सवर्ण हिंदुओं द्वारा विजय के बाद विजितों को शूद्र वर्णों के अंतर्गत शामिल करना, पर संस्कृतिकरण ग्रहण और अन्य प्रक्रियाओं द्वारा भारतीय इतिहास के संपूर्ण विस्तार में यह अक्सर देखने को मिलता है कि विभिन्न जनजातीय समूहों को हिंदू समाज के जातीय अधिक्रम में विभिन्न स्तरों पर आत्मसात कर लिया गया, ले क्योंकि जमीनों पर बस्तियाँ बसा दी गई और जंगलों का सफाया कर दिया गया। इसे या तो स्वाभाविक तथा समानांतर प्रक्रिया के रूप में देखा गया, जिसके द्वारा सभी समूहों का पंथों के रूप में हिंदुत्व आत्मसत्करण आत्मसात्मीकरण कर लिया गया, या इसे शोषणात्मक प्रक्रिया माना गया। मानव विज्ञानियों की प्रारंभिक शाखा के लेखकों के मुख्यधारा में जनजातियों के समावेश के संस्कृति पक्षों पर अधिक बल दिया, जबकि परवर्ती लेखकों ने सम्मिलित करने के शोषणात्मक शोषणात्मक तथा राजनीतिक स्वरूप पर अपना लेखन केंद्रित किया। अब यहाँ पर आता है राष्ट्रीय विकास बनाम जनजातीय विकास। विकास की अनिवार्यताओं ने जनजातियों के प्रति राज्य के रुख या अभिवृत्तियों को ही शासित किया और राज्य की नीतियों को आकार दिया है। राष्ट्रीय विकास के नाम पर विशेष रूप से नेहरू युग में बड़े बड़े बाँध बनाए गए, कारखाने स्थापित किए गए और खानों की खुदाई शुरू की गई, क्योंकि जनजातीय इलाके देश के खनिज संपन्न और वनाच्छिद भागों में स्थित थे। इसलिए जनजातीय लोगों को शेष भारतीय समाज के विकास के लिए अनुपात से बहुत अधिक कीमत चुकानी पड़ी। इस प्रकार के विकास से जनजातियों की हानि की कीमत पर मुख्यधारा के लोग लाभान्वित हुए। खनिजों के दोहन और जल विद्युत संयंत्रों की स्थापना के लिए उपर्युक्त उपयुक्त स्थलों के उपयोग, जिनमें से अनेक स्थल जनजातीय इलाकों में स्थित थे, का एक आवश्यक उप उत्पाद यह था कि जनजातीय लोगों से उनकी ज़मीनें छीनने की प्रक्रिया शुरू हो गई। अधिकांश जनजातीय समुदाय वनों पर आश्रित थे, इसलिए वन छीन जाने से उन्हें भारी धक्का लगा। वनों का दोहन, कटाई तो सुव्यवस्थित रूप से ब्रिटिश काल में ही प्रारंभ हो गया था और वह प्रवृत्ति स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी जारी रही। जमीनों पर निजी मालिकाना हक, स्वामित्व दिए जाने से भी जनजातीय लोगों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा, क्योंकि उनके यहाँ समुदाय आधारित सामूहिक स्वामित्व की प्रथा थी और उसके स्थान पर नई व्यवस्था लागू किए जाने से उन्हें हानि उठानी पड़ी। इसका एक सबसे ताज़ा उदाहरण नर्मदा पर बनाए जा रहे बांधों की श्रृंखला है, जहाँ अधिकांश कीमत अर्थात जिन लोगों को इसकी वजह से हानि हुई है और लाभ असंगत अनुपात में विभिन्न समुदायों और क्षेत्रों को मिलकर मिल रहे हैं। जनजातीय लोगों की घनी आबादी वाले अनेक क्षेत्रों और राज्यों के विकास के दबाव के कारण गैर जनजातीय लोगों के भारी संख्या में अप्रवास यानी आकर बसने की समस्या से जूझना पड़ रहा है। इससे जनजातीय समुदायों के छिन्न भिन्न होने और दूसरी संस्कृतियों के हावी हो जाने का खतरा पैदा हो गया। उदाहरण के लिए झारखंड के औद्योगिक इलाकों में वहाँ की जनसंख्या में जन जनजातीय अनुपात कम हो गया है, लेकिन सबसे अधिक नाटकीय स्थिति संभवतः पूर्वोत्तर क्षेत्र में उत्पन्न हुआ हुई है। वहाँ त्रिपुरा जैसे राज्य की जनसंख्या लोगों का एक लोगों का अनुपात एक ही दशक में घटकर आधा रह गया, जिसके परिणाम स्वरूप वे अल्पसंख्यक बन गए। अरुणाचल प्रदेश में भी ऐसा ही दबाव महसूस किया जा रहा है। अब आता है समकालीन जनजाति पहचान। तो इसकी पहचान क्या है, उसके बारे में पढ़ते हैं। मुख्य धारा की प्रक्रियाओं में जनजाति समुदायों के बलात् समावेश का प्रभाव जनजातीय संस्कृति तथा समाज पर ही नहीं बल्कि उनकी अर्थव्यवस्था पर भी समान रूप से पड़ा है। आज जनजाति पहचाने उन जनजातियों की आदिम यानी मौलिक विशेषताओं को जो कि सिर्फ जनजातियों की होती थी के बजाय इस अंतःक्रियात्मक प्रक्रिया से बन रही है। चूँकि मुख्यधारा के साथ अंतःक्रिया आमतौर पर जनजातीय समुदायों के लिए अनुकूल शर्तों पर नहीं होती, इसलिए आज अनेक जनजातीय पहचानें गैर जनजातीय जगत की दुर्दमनीय शक्ति का प्रतिरोध इस सॉरी प्रतिरोध एवं विरोध करने के विचारों पर अपना ध्यान केंद्रित कर रही है। एक लंबे संघर्ष के बाद झारखंड और छत्तीसगढ़ को अलग अलग राज्य का दर्जा मिल गया, लेकिन ऐसी सफलताओं का सकारात्मक प्रभाव पहले से ही चली आ रही समस्याओं के कारण तिरोहित हो गया है। उदाहरण के लिए पूर्वोत्तर क्षेत्र के अनेक राज्य कई दशकों से ऐसे विशेष कानूनों के अंतर्गत जिनसे वहाँ के निवासियों की नागरिक स्वतंत्रताएँ सीमित हो रही हैं, अपना जीवन यापन कर रहे हैं। अब आता है तीसरा पॉइंट, परिवार और नातेदारी क्या है। तो चलिए अब पढ़ते हैं परिवार और नातेदारी।
हम में से हर कोई एक परिवार में उत्पन्न हुआ है। हम में से अधिकांश लोग परिवार में अनेक वर्ष बिताते हैं। आमतौर पर हम अपने परिवार से गहरा लगाव महसूस करते हैं। कभी कभी हम अपने माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, सहोदर भाई बहनों, चाचा चाचियों, मामा मामियों तथा चचेरे ममेरे भाइयों बहनों के बारे में बहुत लगाव महसूस करते हैं, जबकि दूसरों के बारे में हम ऐसा महसूस नहीं करते। एक ओर तो हम उनके हस्तक्षेप के लिए अप्रसन्नता या रोष प्रकट करते हैं, फिर भी जब हम उनसे दूर रहते हैं तो उनके रोब रोब दाबपूर्ण तरीकों के लिए तरसते हैं, उन्हें याद करते हैं। परिवार के गहरे स्नेह एवं देखभाल का स्थान है। कहने का तात्पर्य यह है कि जैसे पापा पापा, मम्मी, दादा दादी, नाना नानी ऐसे बहुत सभी लोग भाई बहन लड़ते झगड़ते रहते हैं, डांटते हैं, लेकिन अगर जब उनसे हम दूर हो जाते हैं तो फिर उन्हीं लड़ाई झगड़े और उनके प्यार के लिए तरसते रहते हैं। दूसरी ओर यह कटु संघर्षों, अन्याय और हिंसा का स्थान भी हो सकता है। परिवार और नातेदारी में मादा शिशु की हत्या, संपत्ति के लिए भाइयों के बीच हिंसापूर्ण लड़ाई झगड़े और घिनौने कानूनी विवाद भी इसका वैसे ही एक हिस्सा होते हैं जिसे प्यार, त्याग और बलिदान, प्रारंभिक सुरक्षा एवं देखभाल की कहानियाँ हैं। परिवार की संरचना का अध्ययन इसकी एक सामाजिक संस्था के रूप में और समाज की अन्य सामाजिक संस्थाओं के साथ उसके संबंधों के बारे में दोनों ही रूप में किया जा सकता है। स्वयं परिवार के को मूल परिवार अथवा विस्तृत परिवार के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। इसका मुख्य मुखिया यानी कर्ता एक पुरुष या स्त्री भी हो सकती है। वंशानुक्रम के दृष्टि से परिवार मातृवंशी तथा अथवा पितृवंशी हो सकता है। परिवार की यह आंतरिक संरचना आमतौर पर समाज की अन्य संरचनाओं जैसी जैसे राजनीतिक, आर्थिक, सांस्कृतिक आदि संरचनाओं से जुड़ी होती है। इस प्रकार हिमालयी क्षेत्रों के हिमालयी क्षेत्र के गाँव से पुरुषों के प्रवासन से उस गाँव में ऐसे परिवार का अनुपात असामान्य रूप से बढ़ सकता है जिनकी मुखिया स्त्रियाँ हैं। या भारत के सॉफ्टवेयर उद्योग में कार्य कर रहे युवा माता का कार्य समय ऐसा हो कि अपने बच्चों की देखभाल ठीक से न कर सके तो वहाँ दादा दादियों या नाना नानियों की संख्या बढ़ जाएँगी, क्योंकि उन्हें उन्हें ही वहाँ आकर बच्चों की पर देखभाल करनी होगी। इस प्रकार परिवार की संरचना अथवा उसके गठन में परिवर्तन हो जाता है और इन परिवर्तनों को समाज में होने वाले अन्य परिवर्तनों के संदर्भ में समझा जा सकता है। परिवार निजी क्षेत्र, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, शैक्षिक, सार्वजनिक क्षेत्रों से जुड़ा होता है।
परिवार हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है। हमारे लिए इसका अस्तित्व स्वतः स्वीकृत है। हम यह भी मानकर चलते हैं कि अन्य लोगों के परिवार भी हमारे परिवार की तरह ही होंगे। तथापि हमने देखा है कि परिवारों की संरचनाएँ भिन्न भिन्न होती हैं और यह बदलती भी रहती हैं। यह परिवर्तन कभी कभी तो आकस्मिक आकस्मिक तौर पर होते रहते हैं। तब कोई लड़ाई छिड़ गई जाती है, छिड़ जाती है अथवा लोग काम की तलाश में अन्यत्र जा बसते हैं। कभी कभी यह परिवर्तन किसी विशेष प्रयोजन के लिए किए जाते हैं, जैसा कि जब युवा लोग बुजुर्गों द्वारा उनके लिए जीवन साथी का चुनाव करने के बजाय स्वयं ही अपने जीवन साथी का चुनाव कर लेते हैं, अथवा जब समाज में समलैंगिक प्यार का खुले तौर पर इजहार किया जाता है। उपर्युक्त प्रकार के परिवर्तनों से यह स्पष्ट है कि परिवार की संरचनाओं में ही बदलाव नहीं आता, बल्कि संस्कृति, विचार, मानकों, मूल्यों में भी परिवर्तन होते हैं। किंतु इस प्रकार के परिवर्तन लाना आसान नहीं होता। इतिहास और आधुनिक काल की घटनाओं से पता चलता है कि अक्सर पारिवारिक और वैवाहिक प्रतिमानों के प्रतिमानों में किए जाने वाले परिवर्तनों का घोर हिंसात्मक विरोध किया जाता है। इस संबंध में परिवार के भी कई आयाम होते हैं, किंतु भारत में परिवार विषय की चर्चाएँ अक्सर मूल और विस्तृत परिवार के इर्द गिर्द घूमती रहती है। मूल और विस्तारित परिवार। मूल परिवार में माता पिता यानी दंपति और उनके बच्चे ही शामिल होते हैं। विस्तृत परिवार जैसे आमतौर पर संयुक्त परिवार कहा जाता है, भिन्न भिन्न रूप हो सकते हैं, लेकिन उनमें एक से अधिक युगल दंपति होते हैं और अक्सर दो से अधिक पीढ़ियों के लोग एक साथ रहते हैं। इसमें कई भाई कई भाई भी हो सकते हैं और अपने अपने परिवारों को लेकर संयुक्त परिवार के सदस्य के रूप में रहते हैं। या एक बुजुर्ग दंपति जो अपने बेटों, पोतों, उनके परिवारों के साथ रहते हों। विस्तृत परिवार अक्सर भारतीय होने का सूचक माना जाता है, लेकिन अब बल्कि पहले भी यह किसी भी अर्थ में परिवार का प्रमुख रूप नहीं रहा है। यह समुदाय के कुछ अनुभागों या कतिपय क्षेत्रों तक ही सीमित था। वास्तव में अंग्रेजी का ज्वाइंट फैमिली शब्द ही, जिसे हिंदी में संयुक्त परिवार कहा जाता है, देशज नहीं है। जैसा कि I P Desai ने कहा है, अंग्रेजी ज्वाइंट फैमिली शब्द किसी भी ऐसे शाब्दिक ऐसे भी भारतीय शब्द का अनुवाद नहीं है। यह बात रुचिकर है कि अधिकांश भारतीय भाषाओं में संयुक्त परिवार के लिए प्रयुक्त शब्द अंग्रेजी भाषा में ज्वाइंट फैमिली शब्द का ही अनुवादित पर्याय है। अब आखिरी पॉइंट आता है परिवार के विविध रूप। अध्ययनों से ज्ञात हुआ है कि विभिन्न समाजों में किस तरह विविध प्रकार के परिवार पाए जाते हैं। आवास के नियम के अनुसार कुछ समाज विवाह और पारिवारिक प्रथाओं के बारे में मामले में पत्नी स्थानिक और कुछ पति स्थानिक होते हैं। पहली स्थिति में नवविवाहित जोड़ा वधू के माता पिता के साथ रहता है और दूसरी स्थिति में वर के माता पिता साथ दूसरे उत्तराधिकारी के नियम के अनुसार मातृवंशी समा, समाज में जायदाद माँ से बेटी को मिलती है और पितृवंशी समाज में पिता से पुत्र को। पितृ पितात्मक परिवार संरचना में पुरुषों की सत्ता व प्रभुत्व होता है और मातात्मक परिवार संरचना में स्त्रियाँ समान प्रभुत्वकारी भूमिका निभाती हैं। हालाँकि पितृतंत्र के विपरीत मातृतंत्र एक अनुभाविक संकल्पना की बजाय एक सैद्धांतिक कल्पना है। मातृ मातृतंत्र का कोई ऐतिहासिक या मानवशास्त्रीय प्रमाण नहीं है, अर्थात ऐसा समाज नहीं है जहाँ स्त्रियाँ प्रभुत्वशाली हों। हालाँकि मातृवंशी समाज अवश्य पाए जाते हैं, अर्थात ऐसे समाज जहाँ स्त्रियाँ अपनी माताओं से उत्तराधिकार के रूप में जायदाद पाती हैं, परंतु उस पर उनका अधिकार नहीं होता और न ही सार्वजनिक क्षेत्र में उन्हें निर्णय लेने का कोई अधिकार होता है। यह है फोटो को जॉइंट फैमिली का ऐसे। तो चलिए अब हम कुछ छोटे छोटे पॉइंट है उसको पढ़ते हैं। जैसे कि इसमें पहला पॉइंट दिया है अय्यंकाली अठारह से उन्नीस सौ चौदह तक है। अय्यंकाली का जन्म केरल में हुआ। आप निम्न जातियों एवं दलितों के नेता थे। उनके प्रयासों से दलितों को सार्वजनिक सड़कों पर चलने की और अपने बच्चों को विद्यालयों में दाखिला दिलाने की आज़ादी मिली। ज्योतिराव गोविंदराव फूले अठारह सौ सत्ताईस से अठारह सौ नब्बे। ज्योतिराव गोविंदराव फूले ने जाति व्यवस्था के अन्याय की भर्त्सना की और छुआछूत के नियमों को घोर निंदा की। अठारह सौ तिहत्तर में उन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना की, जो निम्न जाति के लोगों के मानवाधिकारों और सामाजिक न्याय की प्राप्ति के लिए समर्पित था। अब उन्हीं की पत्नी सावित्रीबाई फूले अठारह सौ इकतीस से अठारह सौ सत्तानवे। सावित्रीबाई फूले देश में बालिकाओं के लिए बने पहले विद्यालय की पहली प्रधान अध्यापिका थी, जो पुणे में स्थापित किया गया था। उन, इन्होंने अपना पूरा जीवन शूद्रों और अति शूद्रों के शिक्षा अर्पण करने में लगा दिया। इन्होंने किसानों और मजदूरों के लिए रात्रि विद्यालयों की शुरुआत की। इनकी मृत्यु प्लेग से पीड़ित मरीजों की देखभाल के दौरान हुई। ये हैं पेरियार ई वी रामास्वामी नायकर अठारह सौ उन्यासी से उन्नीस सौ तिहत्तर तक। पेरियार ई वी रामास्वामी नायकर एक बुद्धिवादी और दक्षिण भारत में निम्न जाति आंदोलन के नेता के रूप में जाने जाते हैं। उन्होंने लोगों को यह महसूस करने के लिए उद्बोधित किया कि सभी मनुष्य बराबर हैं और हर व्यक्ति का यह जन्मसिद्ध अधिकार है कि वह स्वतंत्रता के, स्वतंत्रता और समानता का आनंद ले। अब आते हैं श्री नारायण गुरु अठारह सौ छप्पन से उन्नीस सौ अट्ठाईस तक। केरल में जन्मे श्री नारायण गुरु ने सबके लिए भाईचारे का उपदेश दिया और जाति व्यवस्था के कुप्रभाव के विरुद्ध संघर्ष किया। उन्होंने एक शांतिपूर्ण लेकिन सार्थक सामाजिक क्रांति का नेतृत्व किया और सबके लिए एक जाति, एक धर्म, एक ईश्वर का नारा दिया।
ये हैं मैसूर नरसिंहचार श्रीनिवास, 1916 से 1999। मैसूर नरसिंहचार श्रीनिवास भारत के एक अग्रणी समाजशास्त्री और सामाजिक मानव मानव विज्ञानी हैं। वे जाति व्यवस्था पर आधारित किए गए कार्य तथा संस्कृतिकरण एवं प्रबल जाति जैसे शब्दों के लिए जाने जाते हैं। उनकी किताब द रिमेन रिमेम्बर्ड विलेज सामाजिक मानव विज्ञान में गाँव में किए गए सबसे अच्छे अध्ययनों में से एक है। ये कुछ फोटो है जो जनजातियों का है, जैसे कि इसमें वो अपने त्यौहार, रीति रिवाज, परंपरा को दिखाई दे रहे हैं। ये कुछ जनजातियों का फोटो है जो कि अपने विरोध मांग के, अपने मांगों के लिए विरोध कर रहे हैं। और ये फोटो संयुक्त परिवार का है। जॉइंट फैमिली कैसे होती है, जैसे दादा दादी, नाना नानी और पापा मम्मी, बच्चे सब एक ही में रहते हैं। तो इसी के साथ हमारा यह चैप्टर समाप्त होता है, सामाजिक संस्थाएँ, निरंतरता और परिवर्तन। मतलब कि हमारे समाज में कैसे निरंतरता चेंज होते रहते हैं और हमारी सामाजिक संस्थाएँ जो भी हैं वो कैसे चेंज होती रहती हैं। आप लोगों ने इसके बारे में पढ़ा, समझा होगा कि कैसे क्या हो रहा है, कैसे परिवार में चेंज होता है, कैसे वर्ण जाति व्यवस्था लोगों में कैसे चेंज आते हैं, इस सब के बारे में आप लोगों ने पढ़ा। उसमें कुछ विचारक भी थे जिन्हें अब चर्चा किया गया है। तो बताइएगा कि आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा और आप लोगों ने इसे क्या सीखा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और यह पढ़ना समाज तो समाज ज्ञान के लिए और ऊपर से ये एग्जाम के लिए, जो कि अगर UPSC में ये यूनिट नाइन में नातेदारी व्यवस्था के बारे में दिया गया है और यूनिट टेन में Social Change के बारे में दिया गया है, तो उसमें इम्पोर्टेंट है। और ncert क्लास ट्वेल्थ के लिए भी इम्पोर्टेंट है, तो इसमें पढ़ते रहिए। वे वैकल्पिक विषय के लिए हम लोग ऐसे करते जा रहे हैं, ऐसे पढ़ते जा रहे हैं, तो आप लोग इसको दो तीन बार रिवीजन करिए। एक रिवीजन के तौर पर ये एक समझिए इसको पढ़ना है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।